हेलो एवरीवन, जैसा कि हम TRIGONOMETRY चैप्टर पढ़ रहे थे और TRIGONOMETRY चैप्टर में हमने पिछले अपने लेक्चर में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में कुछ जानकारी पढ़ी थी, ठीक है। उसी में आज आगे चलते हुए हम पढ़ेंगे trigonometric ratios of some specific angles, मतलब कुछ स्पेसिफिक angles के लिए हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की बात करने वाले हैं, ठीक है भाई। अब यहाँ पर यदि हम बात करें कि सम specific angles की जब हम बात कर रहे हैं तो उन specific angles में हम कौन-कौन से angles के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्पेसिफिक एंगल हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे जीरो डिग्री के लिए, ठीक है भाई, थर्टी डिग्री के लिए, फोर्टी फाइव डिग्री के लिए, सिक्सटी डिग्री के लिए और नाइन्टी डिग्री के लिए। इन सभी angles के लिए हम वही ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जिसकी बात हम पिछले लेक्चर में कर चुके हैं, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec और कोसेक, ठीक है। जहां पर थीटा क्या था, एक एंगल था, उन्हीं एंगल की वैल्यूज हम अब इसके लिए वैल्यूज, स्पेसिफिक वैल्यूज के लिए हम उनकी बात करने वाले हैं, ठीक है भाई। ये तो डिग्री में हो गई बात। यदि मैं रेडियन की बात करूं तो जीरो डिग्री, जीरो रेडियन, ठीक है भाई। डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए आपको बताया जा चुका है पहली क्लास में। थर्टी डिग्री को यदि रेडियन में आप कन्वर्ट करते हो तो आपको मिलेगा pi by six radian. Forty five degree को यदि आप रेडियन में कन्वर्ट करते हो तो मिलेगा pi by four radian. Similarly यदि आप सिक्सटी डिग्री को कन्वर्ट करते हो तो मिलेगा पाई बाई थ्री रेडियन और नाइन्टी डिग्री को कन्वर्ट करने पे मिलेगा पाई बाई टू रेडियन। ये एंगल है, ठीक है भाई। इन्हीं सभी angles के लिए हम बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, जिसमें आपने ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल के बारे में पढ़ा होगा, तो उन्हीं की बात हम करने वाले हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर हम उसी में जैसे कि हम पहले सबसे पहले तो ये है कि हम कैलकुलेट करेंगे, जैसे थर्टी डिग्री के लिए, सिक्सटी डिग्री के लिए, फोर्टी फाइव डिग्री के लिए वैल्यूज क्या होती हैं, कहाँ से आई है ना, उनके बारे में कुछ बात करेंगे, फिर ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल देखेंगे, फिर कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आप thirty degree and sixty degree, thirty degree and sixty degree की हम बात करने वाले हैं, ठीक है भाई। यदि हम यहाँ पर बात करें सिक्सटी डिग्री, तो सिक्सटी डिग्री यदि आपसे बोला जाए कि सिक्सटी डिग्री से आपको क्या समझ में आता है, क्या याद आता है, कोई ट्रायंगल के बारे में सोचिए, तो मैं ये कहूँगा कि सिक्सटी डिग्री हम एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ले सकते हैं, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल में हर एक एंगल सिक्सटी डिग्री का होता है, ठीक है। तो वहाँ से हम कुछ अपनी कहानी शुरू कर सकते हैं सिक्सटी डिग्री के लिए, ठीक है भाई। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल मानेंगे, क्या कंसिडर करेंगे, कंसीडर एन इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्यों कर रहे हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल, मैंने बता दिया है, क्योंकि उसका हर एक एंगल क्या होगा, सिक्सटी डिग्री। तो हमने ले लिया एक इक्विलेटरल ट्रायंगल, मैंने एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना दिया यहाँ पर, ठीक है भाई। एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हम बना देते हैं।
ठीक है भाई, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इसको, थोड़ा साइड में कर लेते हैं। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल को हटा देते हैं यहाँ से। चलिए भाई, अब इसमें बताना है आपको इसके लिए हम क्या यहाँ पर देखने वाले हैं, बताओ। यहाँ यदि मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लेता हूँ, यहाँ पर एक बड़ा सा इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है भाई। अब इसका हर एक एंगल 60 डिग्री होता है, आपको पता है। हर एक एंगल क्या होता है, तो 60 डिग्री होता है। इक्विलेटरल ट्रायंगल में आपको पता है हर एक एंगल क्या होगा, 60 डिग्री होगा। चलो मैं इसको मान लेता हूँ ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है भाई। अब क्योंकि हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अप्लाई करना है तो इसमें राइट ट्रायंगल का होना जरूरी है। तो यहाँ राइट ट्रायंगल तो हमें दिख नहीं रहा, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, राइट ट्रायंगल फॉर्म करेंगे, ठीक है भाई। मान लेते हैं ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसकी हर एक एंगल की बात करें 60 डिग्री होता है, हर एक साइड भी इक्वल होती है। मैं मान लेता हूँ साइड की लेंथ मैं कंसिडर कर लेता हूँ कि चलो भाई साइड की लेंथ जो है वो टू ए है, हर एक साइड क्या है टू ए मैंने मान लिया, आप ए भी मान सकते हो, मैंने टू ए मान लिया ताकि कैलकुलेशन में आसानी रहे, ठीक है भाई। यदि हम राइट ट्रायंगल की बात करें तो सबसे पहले राइट ट्रायंगल बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, एक किसी वर्टेक्स से अपोजिट साइड पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा, ठीक है भाई। तो मैंने क्या किया, यहां से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया और ये परपेंडिकुलर लाइन आपको पता है साइड बीसी पे आकर के मीट करेगी। क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में जब भी आप ये परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करोगे किसी भी अपोजिट वर्टेक्स से, तो ये एक यहाँ पर एंगल बाइसेक्टर लाइन भी होती है और ये जो अपोजिट साइड है उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लाइन भी होती है इन केस ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल। इसका मतलब ये है कि ये जो है ये इक्वल होगा, इसको यदि मैं पॉइंट एम मान लूं, यदि ये पूरी लेंथ टू ए है तो ये अकेले ए होगा और ये अकेले ए होगा। और यदि मैं बात करूं एंगल की तो ये एंगल 30 डिग्री और ये एंगल 30 डिग्री, ये केवल इक्विलेटरल ट्रायंगल के केस में ऐसा होता है, ठीक है भाई। अब हम बात करते हैं, हमारे पास राइट ट्रायंगल तो हो गया, राइट ट्रायंगल की बात करें तो एक हमारे पास ये राइट ट्रायंगल है बी एम ए। इसमें देखो आप, एक बार तो 60 डिग्री भी हमें मिल गया, एक बार 30 डिग्री भी मिल गया और राइट ट्रायंगल तो ये है ही। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जैसा कि हमें पता है हम यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। तो यदि यहाँ पर आपसे पूछा जाए कि भाई बता देना यहाँ पर जो यहाँ पर मैं यदि in triangle, in triangle A B M, in triangle A B M की यदि मैं बात करूं, इस ट्रायंगल ए बी एम में मैं आपसे पूछूं कि चलो भैया 60 डिग्री के रेफरेंस में यदि मैं बात करूं तो बताओ साइन 60 डिग्री की वैल्यू क्या होगी? आपको पता है साइन जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है साइन वो किसके बराबर होता है? परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस। तो इस ट्रायंगल में परपेंडिकुलर क्या है? तो परपेंडिकुलर है ए एम और हाइपोटेनस की यदि बात करें तो वो क्या है? ए बी। वैल्यू पुट कर दीजिए भाई। यदि मैं वैल्यू वैल्यू पुट करूं यहाँ पर ए एम और ए बी की, तो ए एम क्या है? ए एम बताएं। ए एम हमें नहीं पता है, ए एम हमें नहीं पता है, ए बी हमें पता है। अब एक बार ध्यान से देखो, यदि ए एम की वैल्यू हमें कहीं से मिल जाए, ए बी तो हमें पता है, तो हम साइन 60 डिग्री की वैल्यू बता सकते हैं। अब यहाँ पर ए एम की वैल्यू तो हमें पता नहीं है, बट जैसे ही आप देखोगे कि ट्रायंगल ए बी एम एक राइट ट्रायंगल है, तो पाइथागोरस थ्योरम तो अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर। यदि आप इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करोगे तो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते ही, पाइथागोरस थ्योरम यदि आप अप्लाई करोगे यहाँ पर, तो इस ट्रायंगल में ये साइड हाइपोटेनस है, सबसे बड़ी साइड, ये एक साइड है और एक साइड ये है। तो यदि मैं बात करूं यहाँ से, तो यहाँ पर ए एम का स्क्वायर किसके बराबर आएगा भाई? तो सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर माइनस सेकंड साइड का स्क्वायर, वो क्या है? बी एम का स्क्वायर। ये बात ठीक है। वैल्यू यदि आप पुट करेंगे, क्योंकि ए बी की वैल्यू हमें पता है टू ए है, तो ये बन गया टू ए का स्क्वायर माइनस बी एम जो है वो ए है, तो ए का स्क्वायर, ये बन गया four A square minus A square, यानी कि ये बन गया थ्री ए स्क्वायर। तो हमारे पास ए एम स्क्वायर की वैल्यू आ गई थ्री ए स्क्वायर। यदि हम स्क्वायर रूट ले लें दोनों साइड तो हमारे पास मिल जाएगा ए एम। क्या मिल जाएगा हमारे पास? ए एम मिल जाएगा और वो हो जाएगा रूट थ्री ए। बोलो भाई, यहाँ तक ठीक है बात। हमारे पास ए एम की वैल्यू आ गई, वो कितनी है? रूट थ्री ए है। तो क्या मैं इस साइड को रूट थ्री टाइम्स ए लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। अब हमारे पास इस ट्रायंगल की तीनों साइड की वैल्यू हमें पता चल गया। ए एम की वैल्यू यदि आप यहाँ रखते हो root three A divided by A B, A B कहाँ है, ए बी क्या है? तो टू ए है, ए से ए कैंसिल हुआ, इसका मतलब हमारे पास जो वैल्यू कैलकुलेट होकर के आ गई वो है रूट थ्री बाई टू। तो यहाँ से मैं आपको कंक्लूड करके बता सकता हूँ कि जो साइन सिक्सटी डिग्री है वो किसके इक्वल होगा, तो वो होगा root three divided by two. ठीक है भाई। यदि मैं इसी ट्रायंगल में बात करूं, यदि मैं angle of reference, angle of reference इसको मान लूं, किसको, थर्टी डिग्री को, तो क्या मैं इसी ट्रायंगल में यदि साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू आपसे पूछूं तो अब इस एंगल के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर तो लाइन ये हो गई, हाइपोटेनस ये हो गई, तो आप क्या बोलोगे कि सर ये साइन थर्टी डिग्री हो जाएगा बी एम अपॉन में ए बी। और क्योंकि बी एम और ए बी दोनों की वैल्यू हमें पता है, बी एम जैसे कि ए है और ए बी की यदि मैं बात करूं तो वो टू ए है, ए से ए कैंसिल आउट होगा तो वैल्यू क्या आ जाएगी, ये कैलकुलेट हो गया लास्ट में वन बाई टू। तो यहाँ से क्या बोला जा सकता है कि जो साइन थर्टी डिग्री है वो वन बाई टू के इक्वल है। ऐसे ही आप बाकी के ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज भी कैलकुलेट कर सकते हैं। कॉस सिक्सटी, ठीक है, जब इस एंगल को रेफरेंस मानेंगे तो इसके रिस्पेक्ट में जैसे मैंने साइन आपको निकाल के दिखाया, आप कॉस टेन कॉट सेक कोसेक सारी वैल्यू निकाल सकते हैं। सिमिलरली जब आप थर्टी डिग्री को एंगल ऑफ रेफरेंस मानेंगे तो इसके केस में इसको रेफरेंस मानते हुए आप हर एक ट्रिग्नोमेट्रिक यानी कि सिक्स की सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हो यहाँ से इजीली थर्टी डिग्री के लिए और सिक्सटी डिग्री के लिए। ठीक है भाई, तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं आगे।
अब हम बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो किसके लिए, 45 डिग्री एंगल के लिए। 45 डिग्री एंगल के लिए तो क्योंकि आपको पता है कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हम अप्लाई करते हैं यहाँ पर राइट एंगल के लिए, तो उसमें एक एंगल का 45 डिग्री भी होना जरूरी है। तो भाई यदि कोई एक राइट एंगल यदि आपसे बोला जाए, एक यदि आप राइट एंगल लेते हो, कोई भी एक राइट एंगल यदि आप लेकर के चलते हो, कोई भी एक राइट एंगल आप यदि मान करके चलें, एक राइट एंगल यदि आप मान करके चलें, है ना भाई। अब इस राइट एंगल को यदि मैं नाम दे दूं ए बी सी, ये इसको मैं 90 डिग्री मान लूं, तो एक एंगल आपको 45 डिग्री लेना पड़ेगा। चलो मैंने इसको मान लिया 45 डिग्री। अब आपको पता है कि एंगल सम प्रॉपर्टी क्या कहती है, angle sum property, angle sum property of a triangle क्या बोला जाता है कि भाई तीनों एंगल का सम क्या है, 180 डिग्री। इसका मतलब angle A plus angle B plus angle C क्या होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए, है ना भाई। और यदि ये 180 डिग्री होना चाहिए, एंगल बी 90 डिग्री है, एंगल सी 45 डिग्री हमने मान ही रखा है, है ना। तो क्या angle A plus 90 degree plus 45 degree यदि आप लिखोगे is equal to 180 degree, तो क्या यहाँ से एंगल ए की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी, एंगल ए भी क्या आ जाएगा 45 डिग्री। एंगल ए भी आपके पास क्या मिल जाएगा, तो वो मिल जाएगा 45 डिग्री। तो एंगल ए की वैल्यू हमारे पास 45 डिग्री पता चल गई एंगल सम प्रॉपर्टी से, तो ये एंगल भी हो गया 45 डिग्री। ठीक है भाई, बात समझ में आ गई। अच्छा, यदि ये एंगल भी 45 हो गया, ये एंगल भी 45 हो गया, तो दो एंगल इक्वल हो गए, तो क्या एक आइसोसेलेस ट्रायंगल नहीं बन गया? आइसोसेलेस के साथ साथ राइट ट्रायंगल भी है, तो ये आइसोसेलेस राइट ट्रायंगल बन गया। और क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी क्या है कि जो एंगल इक्वल होते हैं बस उनके रिस्पेक्ट में यदि अपोजिट साइड की बात करें तो वो भी इक्वल होंगे। तो यदि ये दोनों एंगल इक्वल हैं तो क्या ये दोनों साइड इक्वल होंगी? बिल्कुल। चलो मैं मान लेता हूँ इसकी लेंथ ए है और इसकी लेंथ भी ए है, क्योंकि दोनों इक्वल होंगी। ठीक है, अब हमें क्या चाहिए, ट्रायंगल में तीनों साइड की लेंथ हमें पता होना जरूरी है। अच्छा, यहाँ पर एसी की वैल्यू हमें नहीं पता है, तो क्योंकि एबीसी एक राइट ट्रायंगल है, तो क्या पाइथागोरस अप्लाई करके क्या मैं बात करूं by using Pythagoras theorem, Pythagoras theorem का अप्लाई यदि आप यहाँ पर इसको अप्लाई करेंगे तो क्या यहाँ से मैं A C is equal to under root A B square plus B C square लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर यदि आप वैल्यू पुट करते हो, क्योंकि ए बी की वैल्यू आ गई ए, तो ए का स्क्वायर प्लस बी सी की वैल्यू भी है ए, तो ए का स्क्वायर, तो क्या ये टू ए का स्क्वायर बना अंडर रूट टू ए, ये किसकी वैल्यू है, तो वो ए सी की वैल्यू है। ए यदि बाहर निकल करके आएगा तो ये बन जाएगा रूट टू ए। तो हमारे पास ए सी की वैल्यू अब आ गई, तो मैं इसको रूट टू ए लिख सकता हूँ। ठीक है भाई, अब इस ट्रायंगल में तीनों साइड हमें पता चल गई। अब आपसे जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पूछा गया है इसको एंगल ऑफ रेफरेंस मान लीजिए। एंगल ऑफ रेफरेंस यदि आप इसको मानते हो तो आपसे पूछा गया भाई साइन 45 डिग्री की वैल्यू बता दीजिए, तो आप कहोगे परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है। परपेंडिकुलर यानी कि ए बी अपॉन हाइपोटेनस यानी कि ए सी, ए बी की वैल्यू ए है, ए सी की वैल्यू रूट टू ए अभी अभी कैलकुलेट किया है, तो इसकी वैल्यू आ गई one upon two, sorry one upon root two. इसका मतलब ये है कि साइन 45 डिग्री की वैल्यू आप बता सकते हो जो कि वन अपॉन रूट टू होगी। ठीक है भाई? सिमिलरली यदि आपसे पूछा जाता है कि कॉस 45 डिग्री की वैल्यू बता दीजिए तो आप कहेंगे कॉस 45 क्योंकि कॉस है तो कॉस होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस। तो बेस की वैल्यू यहाँ पर BC है, हाइपोटेनस क्या है, AC है, यानी कि BC की वैल्यू A जैसा कि हमने लिया था और AC की वैल्यू रूट टू है जैसा कि हमने कैलकुलेट किया था। अगेन A से A cancel out होगा और वन अपॉन में रूट टू। इसका मतलब यहाँ से आप बोल सकते हो कि जो कॉस 45 डिग्री की वैल्यू है वो वन अपॉन रूट टू ही होगी। और इन दोनों को यदि आप ध्यान से देखोगे, इन दोनों को cos 45 degree sine 45 degree, तो आपको समझ में आ जाएगा कि साइन 45 जो है वो कॉस 45 के इक्वल है, क्योंकि दोनों की वैल्यू क्या है भाई, वन अपॉन में रूट टू है। बात समझ में आ रही है? तो उम्मीद करते हैं बाकी के आप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे बहुत ही आसानी से। तो ये तो रही कुछ बातें, है ना। अब आगे हम बढ़ते हैं। इसी तरह से सारी वैल्यूज कैलकुलेट की गई हर एक एंगल के लिए, जीरो डिग्री के लिए जिसे हम जीरो रेडियन बोल सकते हैं, है ना भाई। थर्टी डिग्री जिसको मैंने बताया था अभी अभी पाई बाई सिक्स रेडियन बोलेंगे, इसको पाई बाई फोर रेडियन भी बोलेंगे, इसको पाई बाई थ्री रेडियन बोलेंगे, इसको पाई बाई टू रेडियन बोलेंगे। ठीक है भाई। तो एंगल यदि रेडियन में हो, डिग्री में हो, वैल्यूज यही आने वाली हैं। ठीक है भाई। साइन की वैल्यू यदि देखा जाए, साइन थीटा यानी कि साइन जीरो डिग्री, तो ये zero, one by two, thirty degree के लिए one by two, forty five degree के लिए one by root two, sixty degree के लिए root three by two, ninety degree के लिए वन। ठीक है भाई। सिमिलरली ये कॉस का है, टेन का, कॉट का, सेक का, कोसेक का, इसको आप याद भी रख सकते हो, बहुत ही आसान तरीका याद रखने का। एंगल आपको zero, thirty, forty five, sixty, ninety रखना है। सबसे पहले साइन, तो आप ऐसे याद रख सकते हो। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, तो हम लिखेंगे, बताओ भाई क्या लिखें सबसे पहले, हम्म बताइए सबसे पहले क्या लिखें। याद आप कर सकते हो, ऐसे भी याद कर सकते हो, नॉर्मली कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है भाई। आप ऐसे नंबरिंग भी लिख सकते हो, जैसे zero, one, two, three, four. ठीक है भाई। कितने एंगल है, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, हमने पांच बार लिख दिया, जीरो से लेकर के काउंटिंग, सब में फोर से डिवाइड कर दीजिए, सब में फोर से डिवाइड कर दिया, सबका स्क्वायर रूट लगा दीजिए, सबका स्क्वायर रूट लगा दिया मैंने, तो ये तो बन गया जीरो, ये बन गया वन बाई टू, ये बन गया रूट टू बाई, सॉरी ये बन गया वन बाई रूट टू। ठीक है भाई, क्योंकि टू से ये फोर कैंसिल होगा तो ये बन जाएगा वन बाई रूट टू, ये बन जाएगा रूट थ्री बाई टू और ये बन जाएगा वन। क्या यही लिखा है? बिल्कुल। ठीक है भाई, zero, one by two, one by root two, root three by two और वन। ये साइन की वैल्यू है। कॉस की वैल्यू इसके इधर से लिखा है, देखिए जीरो यहाँ आ गया, ये यहाँ आ गया, ये यहाँ लिखा है, ये यहाँ और ये यहाँ। और आपको मैंने बताया था कि टेन का मतलब ये है साइन अपॉन में कॉस, बस इसको डिवाइड करते जाइए दोनों को, आंसर आ जाएगा one upon zero. Denominator zero है तो डिफाइन ही नहीं है वैल्यू, तो इसलिए not define लिखा है। बाकी आपको पता ही है ये कॉट क्या है, टेन का रेसिप्रोकल है, सेक क्या है तो कॉस का रेसिप्रोकल है, कोसेक क्या है तो साइन का रेसिप्रोकल है। तो यहाँ से इसकी वैल्यू आप याद रख सकते हो। तो ये टेबल है, है ना। इसी इन्हीं सभी वैल्यूज की हमें यूज करनी है किसमें, क्वेश्चंस में। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं कुछ इस पे बेस्ड। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन यहाँ पर गिवन है। क्या गिवन है भाई, तो ये एक, एक यहाँ पर एक इक्वेशन गिवन है आपको, ठीक है भाई, cos of A minus B, A minus B क्या है यहाँ पर, तो ए माइनस बी थीटा के जगह पे है, एंगल है ये, is equal to है cos A cos B plus sine A sine B. हालांकि ये एक फॉर्मूला है, बट इसको हम प्रूव कैसे करेंगे, इसको हम प्रूव कैसे करेंगे वो उसकी बात है। या फिर यहाँ पर तो ये गिवन ही है, यदि ये गिवन है तो इसी का यूज करते हुए आपको क्या बताना है, कॉस 15 डिग्री की वैल्यूज बतानी है, है ना, कॉस 15 डिग्री की वैल्यू बतानी है। आप इसी का यूज करते हुए कैसे बताएंगे, तो आप देखो भाई 15 की यदि बात करूं तो यहाँ पर दो एंगल यहाँ पर है ए और बी, और यहाँ हमें कैलकुलेट करना है 15। आप अपने टेबल में जाइए, ए और बी दो एंगल का डिफरेंस 15 कब बन रहा था, दो एंगल का डिफरेंस 15 बन रहा था यदि एक 45 ले लें और एक 30 ले लें तो, ठीक है भाई, यानी कि बड़ा वाला एंगल 45 ले लो, छोटा वाला एंगल 30 डिग्री ले लो, दोनों का डिफरेंस क्या बन जाएगा 15 डिग्री। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर आपको मानना पड़ेगा कि एंगल ए हम 30 डिग्री ले लें और angle B, sorry angle A 45 degree, बड़ा एंगल मानना पड़ेगा इसको, एंगल ए 45 डिग्री ले लें एंड एंगल बी को 30 डिग्री ले लें तो दोनों का डिफरेंस 15 डिग्री आ जाएगा। तो यहाँ से हम कॉस 15 डिग्री की वैल्यू निकाल सकते हैं। बस इसको हमें क्या कर देना है, पुट कर देना है गिवन इक्वेशन में, तो ये बन जाएगा cos of 45 degree minus 30 degree is equal to cos of 45 degree cos of 30 degree plus में साइन ऑफ 45 डिग्री और साइन ऑफ 30 डिग्री। अब क्या करना है, हर एक की वैल्यू आप ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल जैसा कि आपको याद हो ही चुका होगा वहां से वैल्यू पुट कर दीजिए। तो यहाँ से ये बन जाएगा cos 15 degree is equal to ये जाएगा cos 45 degree one by root two, इसकी वैल्यू होती है one by root two into cos 30 degree की वैल्यू होती है, बताओ भाई, root three by two plus में साइन 45 डिग्री क्या होती है one by root two, sine 30 degree one by two. Calculate कर लीजिए इसको, तो ये बन जाएगा ऊपर रूट थ्री डिवाइड में टू रूट टू प्लस में क्या बन जाएगा वन अपॉन में टू रूट टू। दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो दोनों को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। बताओ भाई, तो यहाँ से हमारे पास कॉस 15 डिग्री की वैल्यूज की यदि हम बात करें, कॉस 15 डिग्री की वैल्यू की बात करें यहाँ पर, तो क्या बन जाएगा, कॉस 15 डिग्री की वैल्यू आ गई जैसा कि आपके सामने कैलकुलेट हो चुका है। ठीक है भाई, कॉस 15 डिग्री की value root three plus one divided by two root two. ठीक है, तो बहुत आसान था ये।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ इवेल्युएट करना है इसकी वैल्यू। देखो आप सारे एंगल जो है यहाँ पर वो स्पेसिफिक एंगल ही हैं जिनका हमने टेबल में यूज किया है। सीधे सीधे वैल्यू आपको पुट करनी है, सीधे सीधे क्या पुट करना है यहाँ पे वैल्यू। तो ये क्या है two divided by three cos पे पावर फोर है ना, थर्टी डिग्री। कॉस थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पर सीधे सीधे कॉस थर्टी डिग्री पे पावर फोर, ठीक है, ये इसके इक्वल ही होता है। तो कॉस थर्टी डिग्री की वैल्यू जैसा कि आपको पता है root three divided by two होता है, तो उस पर power four minus sine forty five degree की value one by root two होता है, तो इस पे power four bracket close minus three times sine square sixty, sine sixty degree की वैल्यू होती है root three divided by two, तो उसका square minus sec forty five degree, sec cos का रेसिप्रोकल होता है कॉस फोर्टी फाइव डिग्री क्या होता है वन बाई रूट टू, उसका रेसिप्रोकल रूट टू यानी कि ये रूट टू का स्क्वायर प्लस में one by four cot ten का रेसिप्रोकल होता है tan thirty degree one by root three है ना, तो कॉट क्या हो जाएगा रूट थ्री यानी कि यहाँ पर रूट थ्री का क्या स्क्वायर। बस इसको कैलकुलेट करना ना, सिंपल है ये। तो ये बन जाएगा टू बाई थ्री, इसको कैलकुलेट करोगे तो ये बन जाएगा three three nine, nine by sixteen है ना भाई, माइनस का ये बन जाएगा वन अपॉन में क्या बनेगा ये टू और टू फोर बनेगा, ठीक है भाई, माइनस का थ्री ये क्या बन जाएगा थ्री अपॉन में फोर माइनस का टू प्लस में ये बन जाएगा थ्री डिवाइडेड बाई फोर। इसको सॉल्व कर लीजिए बिल्कुल, ये बन जाएगा, ये सिक्सटीन एलसीएम ले लेंगे आप, सॉल्व हो जाएगा तो माइनस नाइन, नाइन बन जाएगा, नाइन माइनस फोर, ठीक है, ये बनेगा। अब आगे आते हैं, माइनस का थ्री इसको कर लीजिए तो एलसीएम फोर आएगा, थ्री माइनस में कितना बनेगा एट बनेगा, प्लस में थ्री बाई फोर, कैलकुलेट कर लीजिए इसको तो ये बन जाएगा टू बाई थ्री इंटू ये बनेगा फाइव बाई सिक्सटीन माइनस में थ्री, माइनस में थ्री इंटू माइनस में फाइव, प्लस का लग दें यहाँ पे, साइन प्लस का लगा देते हैं, प्लस में क्या बन जाएगा ये, तो three into five divide by four plus में थ्री बाई फोर, ये क्या बन जाएगा यहाँ से कैंसिल आउट करिए इसको एट टाइम्स, तो ऊपर बन जाएगा फाइव थ्री इंटू एट क्या बनेगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर बनेगा, प्लस में ये बन जाएगा आपका fifteen divide by four plus में थ्री डिवाइड बाई फोर, इसको आगे फर्दर भी सॉल्व कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर प्लस में फिफ्टीन और थ्री क्या बन जाएगा एटीन डिवाइड बाई फोर। आप इसको आगे भी सॉल्व कर सकते हो, एलसीएम यदि लेंगे आप ट्वेंटी फोर बनेगा तो ये फाइव प्लस ये कितना बन जाएगा वन जीरो एट, ये बन जाएगा one one three divided by twenty four, ठीक है। केवल सिंप्लीफिकेशन का काम है इसमें, तो मेन मकसद क्या था हमारा, केवल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो से वैल्यू उठा करके रखना है यहाँ, जिस जिस एंगल के लिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यहाँ लिखा हुआ है उसकी वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर इवेल्युएट करना है, यहाँ find the value of x, ठीक है भाई, फ्रॉम the equation. ये एक इक्वेशन इन्होंने दे रखी है, इस इक्वेशन से एक्स की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। बड़ा लंबा चौड़ा सा दिख, दिख रहा होगा ये, बट बहुत ही आसान है। देखें पाई बाई सिक्स आपको पता है thirty degree, pi by four आपको पता है फोर्टी फाइव डिग्री, है ना भाई। बस pi by four forty five degree, pi by six, pi by three sixty degree, बस वैल्यू पुट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। देखिए x, x इंटू क्या है, साइन पाई बाई सिक्स यानी कि sine thirty degree, sine thirty degree की वैल्यू क्या होती है भाई, one by two, cos square forty five यानी कॉस फोर्टी फाइव का square, cos forty five one by root two यानी कि वन बाई रूट टू का क्या स्क्वायर। ये तो हो गया एल एच एस में। आर एच एस की बात करें, cot thirty degree, thirty degree, cot thirty degree, tan thirty one by root three, cot thirty root three, तो रूट थ्री का स्क्वायर। सेक सिक्सटी डिग्री, ठीक है भाई, तो यानी कि सेक सिक्सटी डिग्री की बात करें तो हो गया टू, तो टू का क्या बन जाएगा, अच्छा स्क्वायर तो है ही नहीं, ठीक है भाई, टेन फोर्टी फाइव डिग्री वन, ठीक है भाई, कोसेक फोर्टी फाइव डिग्री का स्क्वायर यानी कि ये भी बन जाएगा रूट टू का square into cosec thirty degree, cosec thirty degree का मतलब वन बाई टू। सॉल्व कर लो भाई यहाँ पे, एक्स इंटू ये बन जाएगा one by two into one by two is equal to ऊपर आ जाएगा root three into two, divide में क्या आ जाएगा two into one by two, इससे कैंसिल हो जाएगा, यानी कि x into one by four की वैल्यू बन गई, क्या बन गई, तो ये बन गई सिक्स। कुछ गलती हुई है क्या इसमें, वन बाई फोर बताओ भाई, यहाँ पर कॉस फोर्टी फाइव डिग्री हो गया, ये कोसेक फोर्टी फाइव डिग्री हमने वैल्यू रख दिया, उसका स्क्वायर है, कोसेक यहाँ पर थर्टी डिग्री, कोसेक थर्टी डिग्री है ना, हाँ ये गलती हुई है यहाँ पर, कोसेक थर्टी डिग्री की वैल्यू रखनी है यहाँ पर, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू रख दी गई है यहाँ पे, कोसेक है ना यहाँ पे, cosec thirty degree, cosec thirty degree क्या होगा two, cosec thirty degree that is two, ठीक है भाई, कोसेक थर्टी डिग्री, तो वैल्यू ध्यान से रखनी है यहाँ पर। आगे आते हैं, चलो आगे देखते हैं, ये क्या बन जाएगा x into one by four is equal to क्या बन जाएगा ऊपर six divide by four, four से फोर कैंसिल होगा यहाँ पे, तो एक्स की वैल्यू क्या बन जाएगी, एक्स की वैल्यू बन जाएगी सिक्स, ठीक है भाई। तो केवल कैलकुलेशन का पार्ट है इसमें, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे एक वर्ड प्रॉब्लम है, देखते हैं। A rhombus of side ten centimetre, एक रोम्बस है, पता है आपको रोम्बस की हर साइड क्या होती है, सेम, यानी कि टेन सेंटीमीटर हर एक साइड है, टेन सेंटीमीटर साइड है। इसके दो एंगल क्या है, सिक्सटी डिग्री है हर एक एंगल, मतलब दो में हर एक एंगल कितना है सिक्सटी डिग्री, यानी कि दो एंगल सिक्सटी डिग्री सिक्सटी डिग्री है। आगे बोला है डायगोनल की लेंथ आपको बतानी है और इस रोम्बस का एरिया भी आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है भाई। चलिए यदि मैं बात करूं रोम्बस के एरिया की, सबसे पहले तो हम बात करते हैं रोम्बस, ठीक है भाई, रोम्बस की बात करते हैं सबसे पहले तो। रोम्बस के डायगोनल की बात करें तो इसके जो डायगोनल्स होते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं एक दूसरे के, ये आपको पता होगा, perpendicular bisector of each other, ठीक है भाई। ये डो-, ये रोम्बस के डायगोनल हो गए, perpendicular bisector of each other, और साथ में क्या होते हैं, ये एंगल बाइसेक्टर भी होते हैं, एंगल बाइसेक्टर बना देते हैं रोम्बस भाई। ये हमने मान लिया कि वो रोम्बस है ए बी सी डी, ठीक है भाई। इसको मैं मान लेता हूँ 60 डिग्री ये एंगल है, ठीक है, एक एंगल मान लिया 60 डिग्री। डायगोनल की यदि मैं बात करूँ, इसको मैंने ज्वाइन कर लिया, इसको चलो डायगोनल 1 दे दिया डी वन, और इसको ज्वाइन करके मैंने नाम दे दिया डायगोनल 2, यानी कि डी टू, ये हो गया डी टू। जैसा कि इस प्रॉपर्टी के हिसाब से परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हैं ये एक दूसरे के, यानी कि हाफ हाफ में डिवाइड करेंगे तो ये इसके इक्वल बन जाएगा और ये इसके इक्वल बन जाएगा। और क्योंकि डी वन डी टू हमने मान रखा है तो यदि ये डी वन है तो ये डी वन बाई टू बन जाएगा, ये डी वन बाई टू बन जाएगा। और क्योंकि इसको मैंने डी टू मान रखा है तो ये डी टू बाई टू बन जाएगा और ये डी टू बाई टू बन जाएगा। बोलो भाई, यहाँ तक बात समझ में आ रही है? क्योंकि ये एंगल बाइसेक्टर तो ये एंगल क्या बन जाएगा, 60 डिग्री था पूरा तो ये 30 डिग्री बन जाएगा। इसको यदि मैं पॉइंट ओ मान लेता हूँ तो इस ट्रायंगल को ध्यान से देखिए, इन ट्रायंगल ए ओ बी ये एक राइट ट्रायंगल है, ये 90 डिग्री हो गया और ये 30 डिग्री हो गया। तो इस ट्रायंगल में यदि बात करूं एंगल ऑफ रेफरेंस यदि इसको लेना है और हमें क्या चाहिए, यदि हमें चाहिए डायगोनल, हमें क्या चाहिए, डायगोनल चाहिए, तो डी वन की वैल्यू आ जाए तो काम हो जाएगा, डी टू की वैल्यू आ जाए तो भी काम हो जाएगा। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आपको पता ही है। अच्छा, साइड की लेंथ 10 तो यही रखी है, 10 सेंटीमीटर, तो ये 10 सेंटीमीटर है, ये भी 10 सेंटीमीटर है। इसका मतलब इस ट्रायंगल में एक साइड पता है, एक एंगल पता है, तो बाकी की दो साइड हम निकाल सकते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का यूज करके। देखो भाई, यदि मैं बात करूं यहाँ पर साइन 30 डिग्री, तो साइन 30 डिग्री क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। इसके एंगल के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर कौन बनेगा, डी टू बाई टू। तो यहाँ चलो मैंने लिख दिया D two by two. Hypotenuse कौन बनेगा, 10 बनेगा। अब आपको पता ही है साइन 30 डिग्री की वैल्यू वन बाई टू होती है, तो ये बन गया डी टू अपॉन में क्या, टू इंटू टेन। टू से टू कैंसिल, तो यहाँ से डायगोनल जो सेकेंड है उसकी लेंथ कितनी आ गई, 10 सेंटीमीटर। सिमिलरली यदि मैं बात करूँ यहीं पर कि अब बता दो भाई कॉस 30 डिग्री की वैल्यू क्या बनेगी, तो आप बोलोगे सर बेस अपॉन हाइपोटेनस, ठीक है भाई। अब आ जाओ, इसके लिए बेस का काम कौन करेगा, डी वन बाई टू, तो D one by two upon में हाइपोटेनस 10 ही है। अच्छा, कॉस 30 डिग्री की वैल्यू क्या बन जाएगा, तो root three by two is equal to क्या बन गया ये डी वन अपॉन में टू इंटू टेन, इससे कैंसिल होगा तो यहाँ से जो फर्स्ट डायगोनल है उसकी लेंथ आ गई 10 रूट में 3 सेंटीमीटर। हमारे पास दोनों डायगोनल की लेंथ आ गई है ना भाई। यदि मैं बात करूं एरिया की, एरिया ऑफ दिस रोम्बस, तो आप क्या बताएंगे, एरिया होता है half D one D two, value put कर दें भाई, तो हाफ डी वन की वैल्यू 10 आ गई है और सॉरी टेन रूट थ्री आ गई है, और डी टू की वैल्यू क्या आ गई है, तो 10 आ गई है। तो आंसर क्या आ जाएगा बताओ भाई, 50 रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि एरिया है तो यूनिट इसका क्या होगा, स्क्वायर, ठीक है भाई।
तो बहुत इजीली हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का यूज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if triangle having adjacent side A and B unit, एक ट्रायंगल है उसकी दो एडजेसेंट साइड की बात की गई है, ए और बी दिया है, है ना भाई, और इन्हीं दोनों साइड का जो इंक्लूडेड एंगल है वो थीटा दिया है। तो आपको प्रूव करना है उस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, half A B sine theta. आप याद भी रखते हैं, आपको ये याद भी है, बट ये कहाँ से आया उसकी हम बात करेंगे। बताओ भाई, इसका मतलब ये है कि कोई भी हम एक ट्रायंगल मान लेते हैं, कोई भी एक ट्रायंगल हम चलो लिख देते हैं, एक ट्रायंगल हम बना देते हैं, ठीक है भाई, एक ट्रायंगल बना देते हैं, एक ट्रायंगल बना दिया हमने। अब आ जाओ भाई आगे, इस ट्रायंगल की चलो एक काम करते हैं, अब यहाँ पर आपको क्या देखना है, आपको ये देखना है, चलो मैं एक ट्रायंगल बना ही देता हूँ यहाँ पर अलग से। ये एक ट्रायंगल हमने बना दिया, या इसी को ले लेते हैं, जो ट्रायंगल बना हुआ है थोड़ा छोटा बन गया, कोई नहीं। देखो भाई मैंने नाम दे दिया ए बी सी, मैंने नाम दे दिया, ठीक है भाई। अब यहाँ पर यदि मैं बात करूँ, चलो एक साइड में ले लेता हूँ, जैसा कि बोला गया है एडजेसेंट साइड ए बी है, उनका इंक्लूडेड एंगल क्या है, थीटा है, हमने मान लिया। हमें क्या बताना है, एरिया बताना है, किसका, ट्रायंगल ए बी सी का एरिया क्या बनेगा। अब आप बताओ, यदि ट्रायंगल ए बी सी के एरिया की यदि मैं बात करूं तो हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल पता है, हमें area of triangle A B C की बात करें तो आपको पता है हाफ बेस इंटू हाइट ही होता है ट्रायंगल का एरिया, तो भाई हाफ बेस इंटू हाइट, ठीक है भाई। चलो एक काम करते हैं, क्योंकि हमें ए और बी दोनों को इंक्लूड करना है, इसका मतलब दोनों तो आना ही चाहिए, तो किसी ना किसी एक को बेस बना देते हैं, किसी ना किसी एक को बेस बना देते हैं। चलो मैं एसी को बेस मान लेता हूँ, एसी को क्या मान लेता हूँ, बेस। तो हाइट क्या होती है, इसी बेस के अपोजिट वर्टेक्स से इस पे डाली गई परपेंडिकुलर लेंथ, यही क्या बनती है इस ट्रायंगल के लिए हाइट, यदि आप इसको बेस मानते हो तो, ठीक है भाई। चलो इसको मैं हाइट मान लेता हूँ, ये बन गया एच। अब यदि बात करें, हमारे पास एच की वैल्यू ही तो चाहिए, एच की वैल्यू ही चाहिए। आप एक बार देखो ट्रायंगल ए बी, इसको मैं यदि एम मान लेता हूँ तो in triangle A B M, इस ट्रायंगल ए बी एम की बात करें तो क्या राइट ट्रायंगल है, हमें क्या चाहिए, एच की वैल्यू चाहिए, हमें ए की वैल्यू पता है, तो ये आपको थीटा दिया ही है। तो क्या मैं यहाँ पर यदि बात करूँ, ये हाइपोटेनस हुआ, ये परपेंडिकुलर हुआ, इस थीटा के रिस्पेक्ट में ये परपेंडिकुलर है हाइपोटेनस, तो ये क्या बनता है, यदि आपसे पूछा जाए साइन थीटा की वैल्यू बताएँ तो परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर क्या है बी एम, बी एम की वैल्यू क्या है एच, और हाइपोटेनस की value A B, A B की वैल्यू क्या माना है हमने, ए माना है। तो क्या यहाँ से यदि मैं आपसे पूछूँ कि एच की वैल्यू क्या आएगी तो आप कहोगे सर आ जाएगी ए साइन थीटा, ठीक है भाई। और हमारे पास यदि मैं बात करूं एरिया की, तो एरिया में हम क्या लिखेंगे, हाफ, क्योंकि हमने बेस किसको मान लिया, बेस हमने इस साइड एसी को मान लिया, इसकी लेंथ है बी, और क्योंकि एच हमारे पास आ गया तो एच को यहाँ पुट कर देते हैं, वो है ए साइन थीटा। तो हमारे पास यदि मैं बात करूँ area of triangle A B C की वैल्यू क्या कैलकुलेट होके आ गई, तो हाफ ए बी साइन थीटा। तो यहाँ भी हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का ही यूज करते हैं, इसी को हम याद रखते हैं और हर जगह यूज करते हैं यदि दो एडजेसेंट साइड की लेंथ दी है और इंक्लूडेड एंगल दिया है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the acute angle theta. अब यहाँ पर थीटा की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है। यहाँ पर क्या कैलकुलेट करनी है, थीटा की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। मतलब यहाँ पर एंगल नहीं दिया है, एंगल नहीं दिया है, एक एक्सप्रेशन आपको एक इक्वेशन दिख रही है, यहाँ से थीटा की वैल्यू बतानी है। बताओ, सोचिए कैसे सॉल्व कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, बताएँ क्या करें। देखिए इसके तरीके तो एक से ज़्यादा हैं, किसी भी तरह से आप सॉल्व कर सकते हो। सबसे पहला तरीका क्या है, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि देखो यहाँ पर देखते ही आपको समझ में आएगा कॉस भी है साइन भी है, बट एंगल की वैल्यू हम तभी बता पाएँगे जब केवल केवल एक ही ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो रहे। तो या तो कॉस को हटा दो या फिर साइन को हटा दो, या फिर साइन और कॉस दोनों में जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है यानी कि टेन, उसको ला दो, तभी काम बनेगा, है ना भाई। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, मेथड वन देख लो भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा one plus root three multiply by cos theta minus sine theta is equal to one minus में root three multiply by cos theta plus में साइन थीटा। ठीक है भाई, मल्टीप्लाई जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ बन जाएगा कॉस थीटा माइनस में साइन थीटा प्लस में root three cos theta minus में रूट थ्री साइन थीटा। ये तो एल एच एस हो गया भाई। आर एच एस की बात करें तो ये बन जाएगा कॉस थीटा प्लस में sine theta minus root three cos theta minus root three sine theta. ठीक है भाई, अब साइन को एक तरफ कर दीजिए, कॉस को एक तरफ कर दीजिए। उससे पहले देखो कॉस पॉजिटिव में है, इधर भी इधर भी कैंसिल आउट हो गया, और कुछ कर रहा है क्या, minus root three sine theta minus root three sine theta. अब साइन को एक तरफ कर दीजिए, कॉस को एक तरफ कर दीजिए। तो देखो भाई, इस साइन को उधर लेके जाते हैं, इस कॉस को इधर लेके आते हैं। तो यहाँ पर क्या है, पहले से पहले से बैठा है रूट थ्री कॉस थीटा, और उधर से ये minus root three cos theta आएगा तो ये भी बन जाएगा root three cos theta is equal to, उधर साइन थीटा है, इधर से माइनस साइन थीटा उधर ले जाके रखेंगे तो ये भी बन जाएगा प्लस में साइन थीटा। अब यहाँ पर क्या आ गया भाई, देखो साइन एक तरफ कॉस एक तरफ, तो ये बन गया two root three cos theta is equal to two sine theta. अब आपको पता है साइन और कॉस में एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है टेन थीटा, क्या होता है वो, साइन अपॉन कॉस, तो बना दीजिए। साइन अपॉन कॉस की बात करें तो ये बन जाएगा टू रूट थ्री, इसको ला करके इधर डिवाइड कर दीजिए और कॉस को ले जा करके उधर डिवाइड कर दीजिए, और यहाँ पर टू से टू कैंसिल हुआ, इसका मतलब रूट थ्री की वैल्यू क्या आ गई भाई, यहाँ पर रूट थ्री की वैल्यू आ गई टेन थीटा। जैसा कि आपने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में पढ़ा था कि यदि मैं बात करूँ रूट थ्री तो उसको आप बोलोगे कि सर टेन सिक्सटी डिग्री होता है रूट थ्री, यानी कि टेन सिक्सटी डिग्री ही टेन थीटा के बराबर बन गया। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ गई, कंपेयर करेंगे एंगल टू एंगल तो क्या बन गया सिक्सटी डिग्री। बस यही पूछा था आपसे, क्या पूछा था, एक्यूट एंगल की बात की गई थी, है ना, क्योंकि टेन रूट थ्री और भी वैल्यूज के लिए होता है, लेकिन एक्यूट एंगल की बात की गई थी तो एक ही एक्यूट एंगल है टेन सिक्सटी डिग्री यहाँ से आएगा, उसी की वैल्यू बात की गई है, यानी कि थीटा की वैल्यू क्या है सिक्सटी डिग्री। और भी तरीके हैं, दूसरा तरीका क्या है देखना भाई ध्यान से, दूसरा तरीका मैंने बोला कि टेन हमें चाहिए, दूसरा तरीका हमने बोला कि टेन हमें चाहिए। टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस होता है। एक काम करते हैं, यहाँ पे कॉस है, यहाँ पे साइन है, यहाँ कॉस है, यहाँ साइन है, ठीक है भाई। तो एक काम करें, टेन लाने के लिए हम क्या करें, साइन अपॉन कॉस चाहिए तो कॉस से ऊपर नीचे डिवाइड कर देते हैं, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में क्या करते हैं, लेफ्ट साइड कॉस से डिवाइड कर देते हैं। जैसे ही आप कॉस से डिवाइड करोगे तो ये बन जाएगा कॉस थीटा डिवाइड में cos theta minus sine theta divide में कॉस थीटा। ये तो न्यूमरेटर बन गया, डिनोमिनेटर बन जाएगा कॉस थीटा डिवाइड में cos theta plus sine theta divide में cos theta is equal to क्या है भाई, तो one minus root three upon में वन प्लस में रूट थ्री, ऊपर बन गया वन माइनस टेन थीटा, नीचे बन गया वन प्लस टेन थीटा। क्या बन गया भाई, one minus one minus root three divide में वन प्लस रूट थ्री। अब आपको दिख रहा है वन के जगह वन है, वन के जगह वन है, माइनस के जगह माइनस, प्लस के जगह प्लस, टेन थीटा के जगह यहाँ भी रूट थ्री, यहाँ भी रूट थ्री। इसका मतलब क्या है, केवल कंपेयर कर लेंगे तो टेन थीटा की वैल्यू रूट थ्री पता चल जाएगी। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू आप क्या लिख सकते हो, डायरेक्ट बिल्कुल लिख सकते हैं। इसका मतलब ये है कि थीटा की वैल्यू क्या हो गई, सिक्सटी डिग्री हो गई। थीटा की वैल्यू सिक्सटी डिग्री यहाँ से कैलकुलेट होकर के आ गई। ठीक है भाई, बात समझ में आ रही है, क्लियर है इतनी बात, है ना। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, एक कंपोनेंडो डिविडेंडो रूल होता है, उससे भी आप कर सकते हो। कैसे, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर अपॉन में न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर, यही अप्लाई कर दीजिए एलएचएस में भी और आरएचएस में भी, तो भी आंसर आ जाएगा आपके पास। ठीक है भाई, चलो आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है साइन टू, ये एंगल का ही पार्ट है पूरा का पूरा, इज इक्वल टू वन है, जहां पर x की वैल्यू जीरो से हंड्रेड डिग्री के बीच में है, तो x की वैल्यू बतानी है। एक बार देखिए आप इसको ध्यान से एक बार देखें, two by one into three by two into four by three, ऐसे कहाँ तक है, एक्स माइनस वन अपॉन में एक्स माइनस टू तक। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो देखो आप ये डायगोनल सारे कैंसिल आउट हो रहे हैं, इसका मतलब ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा। इधर से क्या बचेगा, डिनोमिनेटर का फर्स्ट, फर्स्ट वाला डिनोमिनेटर बचेगा और लास्ट वाला न्यूमरेटर बचेगा। इसका मतलब इसको मैं यदि आपसे पूछूं तो क्या लिख सकते हैं, तो इसको लिख सकते हैं साइन टू ऑफ, उधर से तो बच गया एक्स माइनस वन और इधर से बच गया वन, इज इक्वल टू क्या है, वन है। अब क्योंकि ये पूरा पार्ट अभी भी एंगल का है तो मैं सबको एक एंगल के रूप में लिख देता हूँ, टू से मल्टीप्लाई, तो two x minus two is equal to क्या आ गया, वन आ गया, है ना भाई, ये वन आ गया। अब हमें क्या करना है, एंगल निकालना है, तो एंगल निकालने के लिए क्या चाहिए, दोनों तरफ साइन होना जरूरी है, तभी हम कंपेयर करके एंगल बता सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि क्या वन को मैं, वन को मैं क्या साइन नाइन्टी डिग्री लिख सकता हूँ, क्योंकि उसकी वैल्यू वन के बराबर होती है। इसका मतलब यहाँ से क्या मैं sine two x minus two की वैल्यू को साइन नाइन्टी डिग्री लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। जैसे ही आप एंगल को कंपेयर करेंगे तो एंगल एंगल के बराबर होगा, ठीक है भाई, क्योंकि साइन सेम है तो वो सेम वैल्यू सेम एंगल के लिए ही देगा। इसका मतलब angle is equal to angle हो गया, तो ये बन गया 90 डिग्री। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा x की वैल्यू क्या मिल जाएगा, ये 92 बना, 92 बना डिवाइडेड बाई 2, तो क्या बन जाएगा 46 डिग्री। ठीक है भाई, तो x की वैल्यू क्या आ गई, 46 डिग्री। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं हम कैसे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का अब अप्लीकेशन कैसे हम देख पा रहे हैं यहाँ पर। चलिए अगला क्वेश्चन है साइन ऑफ, अच्छा ये एंगल में देखिए, एंगल में ए बी सी है, एंगल में ए बी सी है, एंगल में ए बी सी है। सेम कंसेप्ट यहाँ भी आपको अप्लाई करना है। देखो भाई, क्या मैं इस वन बाई रूट टू को, क्या मैं इस वन बाई रूट टू को साइन, अच्छा ये रेडियन में कैलकुलेट करना है तो one by root two forty five degree यानी कि साइन पाई बाई फोर लिख सकता हूँ आप, है ना। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, वन है नाइन्टी डिग्री यानी कि साइन पाई बाई टू लिख सकते हैं इसको। बोलो भाई, ये टेन रूट थ्री कब होता है, सिक्सटी डिग्री पे, तो क्या मैं इसको टेन पाई बाई थ्री लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब ये है कि साइन जो A plus B minus C की वैल्यू है वो साइन पाई बाई फोर के इक्वल है, और यहाँ से यदि आप एंगल टू एंगल कंपेयर करोगे तो A plus B minus C की वैल्यू आ जाएगी पाई बाई फोर। सिमिलरली यदि दूसरे की बात करें तो sine of A minus B plus में सी है वो sine of pi by two के बराबर है। यहाँ से जैसे ही आप एंगल कंपेयर करोगे तो ए माइनस बी प्लस में C, A minus B plus में सी इज इक्वल टू आ गया पाई बाई टू। तीसरे की बात करें तो वो दिया है tan of minus A plus B plus में सी, वो किसके बराबर है, तो वो बराबर है tan of pi by three. यहाँ से यदि आप एंगल एंगल कंपेयर करोगे तो बन जाएगा माइनस ऑफ ए प्लस में बी प्लस में C is equal to pi by three. ये पहली इक्वेशन, ये दूसरी इक्वेशन, ये तीसरी इक्वेशन, तीन अननोन तीन इक्वेशन। एक काम करते हैं भाई, इन दोनों को ऐड कर दो। इन दोनों को यदि आप ऐड करोगे तो देखो, देखो यहाँ पे सी से सी कैंसिल होगा, बी से बी कैंसिल होगा, तो क्या आएगा यहाँ से टू ए की वैल्यू क्या आएगी, तो पाई बाई फोर प्लस में पाई बाई टू, क्या बनेगा ये, तो ये बन जाएगा थ्री पाई बाई फोर। क्या बन जाएगा ये, थ्री पाई बाई फोर, है ना भाई। इसका मतलब यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ गई, तो थ्री पाई बाई एट, यही पूछा था। सिमिलरली आप क्या करोगे, दूसरे तीसरे को यदि आप ऐड करेंगे तो देखिए आपको एक और चीज़ मिल जाएगी, ए से ए कैंसिल होगा, बी से बी कैंसिल होगा, टू सी की वैल्यू क्या आ जाएगी भाई, तो टू सी की वैल्यू आ जाएगी पाई बाई टू प्लस में पाई बाई थ्री, ये क्या बन जाएगा, ये सिक्स बन जाएगा और ये बन जाएगा थ्री और two five, five pi by six. इसका मतलब ये है कि सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो सी की वैल्यू आ जाएगी five pi by twelve. Similarly यदि आप पहले और आखिरी को ऐड करते हैं, देखो भाई ए से ए कैंसिल, सी से सी कैंसिल, तो क्या मिल जाएगा, टू बी मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा भाई, two B is equal to pi by four plus pi by three, यही बनेगा भाई। ये क्या बन जाएगा, ये ट्वेल्व एलसीएम आएगा तो सेवन पाई बाई ट्वेल्व, तो बी की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से seven pi by twenty four, इधर लिख सकते हैं, तो बी की वैल्यू आ गई seven pi by twenty four. तो आपने देखा बहुत ही हम आसानी से ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का यूज कर सकते हैं। ए बी सी की वैल्यू आ गई, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है, अगला क्वेश्चन ये है, in a square A B C D है ना, यानी कि ए बी सी डी एक स्क्वायर है। चलो बना देते हैं भाई, ए बी सी डी एक स्क्वायर है तो ए बी सी डी हम एक स्क्वायर बना सकते हैं। ए बी सी डी एक स्क्वायर है तो चलो भैया ए बी सी डी एक स्क्वायर बना देते हैं। स्क्वायर है ना, तो चलो बना दिया स्क्वायर। अब आ जाओ भाई, ए बी सी डी एक स्क्वायर है, मैंने इसको लिख दिया ए बी सी डी, ठीक है भाई। स्क्वायर है तो हर एक साइड क्या है भाई, इक्वल है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे बोला गया है P inside the square such that, P एक पॉइंट है inside the square such that A B P एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनता है, यानी कि P कोई पॉइंट है, इक्विलेटरल ट्रायंगल बन रहा है, कौन, ए बी पी। चलो बना देते हैं भाई, ये रहा इक्विलेटरल ट्रायंगल, है ना, ऐसा कुछ है ना, यानी कि इसके बराबर ये भी है, ठीक है भाई। यदि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये पॉइंट P है, तो क्या ये 60 डिग्री होगा? बिल्कुल। क्या ये 60 डिग्री होगा? बिल्कुल। क्या ये 60 डिग्री होगा? बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं भाई, आगे क्या बोल रहा है, द सेगमेंट एपी, ये सेगमेंट एपी इसकी बात कर रहा है, कट्स द डायगोनल बीडी। अच्छा डायगोनल भी बनाया, बना देते हैं भाई डायगोनल, डायगोनल बनाया इन्होंने, मैं डायगोनल बना देता हूँ, देखना भाई ध्यान से। ये एक डायगोनल बीडी है, डायगोनल बीडी है, आ जाओ भाई, एक डायगोनल बीडी बना देते हैं हम, ये है डायगोनल बीडी, ठीक है, क्लियर है भाई, ये डायगोनल बीडी है, है ना। अब इस डायगोनल को जहां पर कट किया, चलो मैं इसको कुछ पॉइंट मार्क कर देता हूं, इसको मैं एक पॉइंट मार्क कर देता हूं, एम पॉइंट दे देता हूं। उसने क्या कहा है, नहीं नहीं सॉरी, ई पे कट किया है, इसका मतलब इसको मैं ई मार्क कर देता हूं अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन। भैया ई पे कट किया है बीडी को, ये है बीडी डायगोनल, इसको एपी सेगमेंट ई पर कट किया है, ठीक है। आगे क्या बोला है, ए की वैल्यू टू है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक वैल्यू क्या है, ये टू दे रखा है, तो आपको एबीसीडी यानी कि स्क्वायर का एरिया बताना है। अब ध्यान से देखना, एरिया ऑफ स्क्वायर तभी आएगा जब साइड, स्क्वायर की साइड हमें पता चल जाए। स्क्वायर की साइड पता करने के लिए सबसे पहली बात तो देखना भाई ध्यान से, यदि ये डायगोनल है, यदि ये डायगोनल है तो क्या डायगोनल है तो ये एंगल बाइसेक्टर का काम करेगा? बिल्कुल। तो ये क्या ये 45 डिग्री बनेगा, ये 45 डिग्री बनेगा, ठीक है भाई। ये क्या बन जाएगा, तो ये 45 डिग्री बन गया, ठीक है भाई। अब आगे आ जाते हैं, यदि मुझे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का को अप्लाई करना है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को यदि अप्लाई करना है तो हमें राइट ट्रायंगल का होना जरूरी है। ध्यान से देखना, यदि राइट ट्रायंगल की बात करें तो राइट ट्रायंगल तो हमारे पास यहाँ है नहीं, तो राइट ट्रायंगल बनाते हैं, एक काम करते हैं, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं अपोजिट साइड पे, ठीक है भाई। एक परपेंडिकुलर हम यहाँ से ड्रॉ कर देते हैं अपोजिट साइड पे, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं अपोजिट साइड पे, ठीक है भाई। चलो एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं अपोजिट साइड पे, ये रही परपेंडिकुलर लाइन, और यदि ये रही परपेंडिकुलर लाइन तो क्या ये 90 डिग्री बनेगा? बिल्कुल। चलो इसको मैं कुछ नाम दे देता हूँ, इसको मैं कुछ नाम दे देता हूँ पी, ठीक है भाई। इसको मैं कुछ नाम दे देता हूँ पॉइंट, सॉरी पॉइंट पी तो दे रखा है, कुछ और नाम दे देते हैं, इसको मैं नाम दे देता हूँ एन, ठीक है भाई। अब हमें क्या चाहिए, ए बी की लेंथ चाहिए, क्योंकि वही स्क्वायर की साइड है, तो क्या मैं ए एन और एन बी अलग से निकाल लूँ तो काम बन जाएगा। और यदि ए एन एन बी अलग से निकालूं तो देखना भाई, ट्रायंगल ए, ए ई एन में, In triangle A E N, इस ट्रेंगल को ध्यान से देखिए, in triangle A E N क्या ये राइट ट्रेंगल है? तो बिल्कुल हम निकाल सकते हैं यहाँ पर। अब देखना भाई, एक साइड पता है, एक एंगल पता है, तो यदि मैं बात करूं यहाँ पर, ध्यान से देखिए, यदि मैं बात करूं यहाँ पर साइन 60 डिग्री, तो आप क्या बोलेंगे, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस, यानी कि ई एन अपॉन में टू होगा। साइन 60 डिग्री की वैल्यू जैसा कि आपको पता है रूट थ्री बाई टू होती है, इज इक्वल टू क्या बन गया यहाँ से ई एन अपॉन में टू, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ से ई एन की वैल्यू तो आ गई कि ये बनेगा रूट थ्री। ठीक है भाई, मैंने कहा कि हमें चलो ई एन की वैल्यू तो मिल गई, ये बन गया हमारे पास रूट थ्री। ठीक है भाई, लेकिन हमें तो ए एन चाहिए, तो एक काम करते हैं कॉस अप्लाई कर देते हैं इसमें, ठीक है, क्योंकि इसकी तो जरूरत यहाँ पर पड़ेगी या नहीं पड़ेगी देखते हैं। अब इसमें आ जाओ भाई, यदि मैं बात करूं यहाँ पर कॉस 60 डिग्री, तो क्या बोलोगे आप, ए एन अपॉन में टू बनेगा, cos 60 degree one by two is equal to A N upon में क्या टू, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ से ए एन की वैल्यू क्या आ गई भाई, ए एन की वैल्यू आ गई वन यूनिट। ठीक है भाई, ए एन की वैल्यू आ गई वन यूनिट। हमें क्या चाहिए अब, एन बी की वैल्यू और चाहिए, तो देखो आप एन बी क्या है, इस ट्रायंगल राइट ट्रायंगल की साइड है ई एन बी, तो अगेन क्या करेंगे, in triangle E N B, E N B में ये क्या है, यदि इसको एंगल मैं मानता हूं 45 डिग्री क्योंकि ये है ही, तो ये यदि बेस है तो ये क्या बनेगा परपेंडिकुलर, तो बेस परपेंडिकुलर क्या बनता है टेन, क्या बनता है टेन फोर्टी फाइव डिग्री, क्या बनेगा भाई बताना, ई एन अपॉन में एन बी, और ई एन की वैल्यू हमारे पास है ही रूट थ्री, तो रूट थ्री अपॉन में N B, tan forty five degree की वन वैल्यू होती ही है, तो रूट थ्री अपॉन में एन बी, यानी कि यहाँ से यदि मैं बात करूं तो एन बी की वैल्यू क्या आ गई, तो एन बी की वैल्यू आ गई रूट थ्री। उम्मीद करते हैं ये बात आपको समझ में आ गई होगी, यानी कि ये वैल्यू आ गई आपके पास रूट थ्री। हमारे पास ए बी तो चाहिए क्योंकि वो स्क्वायर की साइड है, ए बी की वैल्यू क्या आ गई अब root three plus one, root three plus one. ठीक है भाई, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ, इसलिए हमारे पास जो ए बी है वो क्या आ गया भाई, तो आ गया रूट थ्री प्लस वन। ठीक है भाई, और हमें चाहिए एरिया, क्या चाहिए एरिया, किसका, इस स्क्वायर ए बी सी डी का, इस स्क्वायर ए बी सी डी का एरिया चाहिए। तो यदि एरिया आप ए बी सी डी आप कैलकुलेट करोगे तो क्या होगा, ए बी यानी कि साइड का स्क्वायर, बोलो ठीक है बात, ए बी यानी कि साइड का स्क्वायर वो क्या है, तो वो है रूट थ्री प्लस वन, तो इसका स्क्वायर क्या बन जाएगा three plus one plus two root में थ्री, यानी कि क्या बन गया भाई फोर प्लस टू रूट में थ्री। बोलो बात समझ में आ रही है, यानी कि फोर प्लस टू रूट में थ्री। क्लियर है ये बात? तो देखो आप इस क्वेश्चन को भी हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की हेल्प से हमने सॉल्व कर लिया बहुत ही आसानी से। बस यहाँ पर करना क्या था कि हमें एक राइट ट्रायंगल बनाना था, क्योंकि राइट ट्रायंगल हमारे पास था नहीं। ठीक है भाई, तो उम्मीद करते हैं आज आपको समझ में आ गया होगा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को हम अप्लाई कैसे करेंगे फॉर सम स्पेसिफिक angles. ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you very much.